सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को Asan Zindagi और इस बेल आइकन को प्रेस करें इसी तरह के और वीडियोस प्राप्त करने के लिए।
नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi के एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी मंगलसूत्र के बारे में। हमारी तमाम बहनें, माताएं, बेटियां हमसे पूछी हैं कि मंगलसूत्र की विधि बताओ, कैसे पहने, कैसा पहने और कैसे मंगलसूत्र को रिपेयर करवाएं, हमसे पूछी थी। मैं आपको उसी के बारे में जानकारी दे रही हूँ कि मंगलसूत्र का रख रखाव और पहनने का तरीका कैसा होना चाहिए। सबसे पहले मंगलसूत्र सुहागन का बहुत महत्वपूर्ण आभूषण है। ये आभूषण ऐसा है कि इस आभूषण को या तो स्वयं या तो पति द्वारा बनवाया या मंगवाया या नया लाया जाए। अन्य और किसी पराये के हाथ से दिया हुआ मंगलसूत्र सुहागन को नहीं पहनना चाहिए। मान लीजिए आपको मंगलसूत्र पसंद है और कई प्रकार के मंगलसूत्र पसंद हैं तो आप बनवा के रख सकती हैं, उनमें से किसी को आप चाहें तो दे सकती हैं, लेकिन विवाह का मंगलसूत्र और पति द्वारा लाया गया मंगलसूत्र आप खुद पहने, दूसरे को न दें, ऐसी मान्यता है। मंगलसूत्र जो हमेशा पहना जाता है, तो जैसे कि विवाह वगैरह है तो जो मंगलसूत्र बनवाते हैं थोड़ा वजनी रहता है, दो तोला तीन तोला का, तो महिलाएं उसको हमेशा धारण नहीं कर सकती क्योंकि वो वजनी रहता है। जो मंगलसूत्र हमेशा धारण किया जाता है वो छोटा भी चल जाता है, यानी कि छोटा भी रहे तो वो हमेशा उसको पहन सकती हैं। मंगलसूत्र का जो लॉकेट होता है वो चौकोर रहे तो ज़्यादा शुभ माना जाता है। वैसे मंगलसूत्र आप किसी भी डिजाइन का पहन सकती हैं। उसी तरीके से जिन बहनों के पास, तमाम बहनें बोलती हैं कि हमारे पास इतना नहीं कुछ है कि सोने का मंगलसूत्र हम पहने, तो हम किसका मंगलसूत्र पहन सकते हैं? तो मैं उनको बताना चाहूँगी कि मंगलसूत्र होना चाहिए काली मोतियों का। वो सोना अगर नहीं भी है तो चांदी और पीतल में भी बनवा के पहन सकती हैं। सुहाग का चिन्ह होता है। जैसे कि तमाम बहनें पूछती हैं कि हमारे पास चांदी की बिछुआ नहीं है तो हम ऐसे बिछुआ पहन सकते हैं आर्टिफिशियल, तो मैं बोलती हूँ हाँ आप पहन सकती हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपके पास सोना चांदी नहीं है तो आप किसी चीज़ का भी सुहाग का चिन्ह है पहन सकती हैं। उसी प्रकार से मंगलसूत्र को बार-बार उतारना नहीं चाहिए, यानी कि अपने से अलग नहीं करना चाहिए। जैसे कि मंगलसूत्र मान लीजिए पहनते पहनते उसका धागा कमज़ोर होकर टूट जाता है, तो मंगलसूत्र आप इसे बनवाने के लिए, रिपेयर करने के लिए देते हैं, उसमें नया धागा लगा के उन्हीं मोतियों को नए धागे में पिरो देते हैं। तो उस समय आप गला खाली न रखें, उस समय रेशमी धागा काला, पीला, लाल कोई भी धागा रेशमी अपने पास रखे रहें या कुछ भी सोने की जंजीर वगैरह कुछ भी आप रखे रहें, उस समय उसको पहन लें। ऐसी मान्यता है कि गला सुहागिन महिलाओं को और संतानवती महिलाओं को गला खाली नहीं रखना चाहिए। माताएं कहीं शादी में जाती हैं, ब्याह में जाती हैं तो उनको डिजाइनर मंगलसूत्र बड़ा छोटा जैसे पहनने का मन हो तो आप बनवा सकती हैं, उसको पहन भी सकती हैं। उसी तरीके से मंगलसूत्र कभी भी आप मंगलवार के दिन रिपेयर होने के लिए न दें और कभी भी नया मंगलसूत्र मंगलवार के दिन धारण नहीं करना चाहिए। मंगलवार बहुत खर बार माना जाता है। कई हमारी बहनें पूछती हैं कि खर बार क्या होता है, यानी कि तेज बार। मंगलवार को तेज बार बोलते हैं, इसलिए सुहागन औरतों को बाल वगैरह धोना और श्रृंगार करना भी मना किया जाता है। तो मंगलसूत्र को भी मंगलवार के दिन रिपेयर करने के लिए न दें, अगर घर में आ गया है तो उसको मंगलवार के दिन धारण न करें। ऐसी मान्यता है कि मंगलसूत्र, जैसे नया मंगलसूत्र आप बनवा के लाएं तो उसको एक बार माँ पार्वती जी को अर्पण कर दें, जहाँ आप पूजा करती हैं, एक बार माता को अर्पण कर दें, उनसे आशीर्वाद लेकर खुद भी धारण कर लें मंगलसूत्र को, ऐसी मान्यता है। उसी तरीके से कई बार माताएं, बहनें, बेटियां घर में पति से किसी से भी लड़ाई झगड़ा होता है, विशेषकर पति से लड़ाई झगड़ा जब होता है तो वो सुहाग के चिन्हों को नुकसान पहुंचाते हैं गुस्सा में आके, ऐसा देखा गया है। जैसे कि लड़ाई झगड़ा हुआ तो मंगलसूत्र उतार देंगी और तमाम चीज़ें करती हैं कि तुम हमसे प्रेम नहीं करते हो, ऐसा वैसा जो भी देखने में आया है। तो मैं सभी बहनों को, माताओं को बताना चाहूँगी कि कभी भी सुहाग के चिन्हों को नुकसान नहीं पहुँचाना चाहिए गुस्सा में आके। आप लड़ाई झगड़ा करते हो, फिर आप मिल जाते हो, फिर आप एक साथ रहने लगते हो, तो इससे क्या है, आप जब ये सब करते हो, अलग करते हो और तोड़ते फोड़ते हो, नोच के फेंक देते हो, तो इससे बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। तो आप ऐसा अगर करती हैं तो ऐसा ना करें। उसी तरीके से कई बार ऐसा देखने में आया है, जैसे कि मान लीजिए बेटी का विवाह हो रहा है तो जो ससुराल पक्ष के लोग हैं, कई बार ऐसे लोग होते हैं, कहना तो नहीं चाहिए, चालाक लोग होते हैं, बोलते हैं अरे मंगलसूत्र नहीं बनवा के लाया, मैं भूल गया, ऐसे कुछ भी कि ऐसे झटका देखा घर वालों से बोलते हैं भाई मंगलसूत्र तो नहीं है, तो घर वाले भावुकता में आके, विशेषकर माँ भावुकता में आके चलो भाई आप लोग नहीं लाए तो हम अपना मंगलसूत्र उतार के दे रहे हैं, इस विवाह के विधि को आप पूरा करिए। तो मैं सभी माताओं से, बहनों से, जो भी कोई भाभी हैं, बहन हैं, भावुकता में आके अपने गले का मंगलसूत्र उतार के बहन के लिए दे देते हैं, तो ये सब नहीं करना चाहिए। ये चीज़ें बहन के लिए तो नुकसानदायक होगा ही, आपके लिए भी नुकसानदायक हो सकता है, विशेषकर मंगलसूत्र। लेकिन कई बार ऐसा देखना में आया है और इसका दुष्प्रभाव भी देखने में आया है कि भावुकता में आके अपने मंगलसूत्र उतार के दे दिए कि लो भाई झगड़ा मत करो। मायके पक्ष वाले बोलते हैं कि आप इतना महत्वपूर्ण चीज़ कैसे भूल गए। बाद में ये पता लगता है कि भाई ऐसा इसलिए किया गया कि चलो तुम्हारे मायके से ये नहीं दिए, उन्होंने मंगलसूत्र तो देते ही उस समय के लिए। तो मैं आपसे बताना चाहूँगी कि अगर ऐसी स्थिति आपके यहाँ आता है कभी भी कि मंगलसूत्र उस तरफ से नहीं लाया गया है, तो आप किसी भी धागे से भी, रेशमी धागे से भी, जैसे पति द्वारा पहनाया जाता है विवाह के मंडप में, तो आप रेशमी धागे में भी कुछ ऐसी चीज़ें बांध के, जैसे कि मंगलसूत्र पहना रहे हैं, उस तरीके से पहना के विवाह कर सकते हैं। और फिर अलग तरीके से, मैं ये नहीं कहती कि मायके वाले मंगलसूत्र न दें, मायके वाले भी विवाह के समय माँ के द्वारा, भाभी, बहन के किसी के द्वारा भी अलग से नया मंगलसूत्र बनवा के दे सकते हैं, लेकिन अपने गले का मंगलसूत्र उतार के नहीं देना चाहिए। तो मैं आपको बता रही हूँ मंगलसूत्र की विधि, मंगलसूत्र कैसे पहने, क्या करें, मंगलसूत्र को किसको दें किसको न दें, इसकी विधि आपको मैं विधिवत बता रही हूँ। उसी तरीके से काले मोती के जैसे मैं बताया तो काले मोती का हमेशा पहनना ही चाहिए, इससे विवाहित स्त्री होती है उसको किसी की बुरी नज़र नहीं लगती और एक विवाह का महत्वपूर्ण चिन्ह होता है। जैसे कि सिंदूर देखता है आप व्यक्ति, मंगलसूत्र देखता है, बिछुआ देखता है, तो इन सब चीज़ों से पता लगाया जा सकता है कि हाँ ये महिला विवाहित है। तो तमाम इधर उधर के जो लोग होते हैं उनका भी क्रूर दृष्टि नहीं पड़ती है महिला के ऊपर। उसे आप अपने मनपसंद के लाल मोती, पीला मोती, गुलाबी मोतियों का भी मंगलसूत्र बनवा के अपने पसंद अनुसार आप पहन सकती हैं, पर काले मोती का जो मंगलसूत्र है इसको हमेशा आप पहने। ज्योतिष शास्त्र में भी श्रृंगार के साथ साथ मंगलसूत्र की भी विधिवत जानकारी दी गई है। उसी तरीके से जो काली मोतियां होती हैं ये माता पार्वती का स्वरूप मानी जाती हैं, और जो पीला धागा या पीला जो लॉकेट होता है भगवान शिव का प्रतीक माना जाता है। पीला धागा मंगलसूत्र का, इसमें बृहस्पति का भी वास रहता है। तो काले मोती और पीले लॉकेट से माँ पार्वती भगवान शिव भी प्रसन्न होते हैं। पति का संबंध मधुर बना रहता है, पति की सुरक्षा होती रहती है, ऐसा शास्त्र में भी लिखा हुआ है। इसीलिए मंगलसूत्र का महत्व सुहागन महिलाओं के लिए बहुत ही काफ़ी महत्व है। तमाम माताएं जिनके पति नहीं रहते हैं उनके भी पास मंगलसूत्र होता है, तो उस मंगलसूत्र को अपनी वो बहन को, बेटी या किसी को बहू को देना चाहती हैं, तो ऐसा ना करके उसको रिप्लेस करके मंगलसूत्र को नया बनवा के या कुछ भी और चीज़ें बनवा के दे देनी चाहिए। उसको अपना मंगलसूत्र इस तरीके से भी दूसरे बहन बेटी या किसी को भी नहीं देना चाहिए, ऐसी भी मान्यता है। मंगलसूत्र जो भी महिला पहनती हैं उनका रख रखाव भी अच्छी तरीके से जानती हैं। मान लीजिए अचानक आपका मंगलसूत्र टूट गया, मोतियां बिखर गई, तो आप कोशिश करें कि जितनी भी मोतियां हैं मंगलसूत्र की, वो बारीक मोतियां हैं, बड़ी मोतियां हैं, जितनी भी मोतियां हैं आप उनको इकट्ठा कर लें। यहाँ वहाँ बिखरी हुई, क्योंकि वो ज़्यादा महंगी भी नहीं आती हैं, तो माताएं बहनें क्या सोचते हैं, चलो बिखर गए कोई बात नहीं, वो फिर वहाँ से हम दुकान से लेकर लगा देंगे। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। उन मोतियों को जितना हो सके वो आप उतना उनको जो बिखरी हुई हैं इकट्ठा करके और आप उन्हीं मोतियों से दोबारा धागा बदलवा के मंगलसूत्र को पुनः बनवा सकती हैं। और अगर ऐसे कहीं नहाने वहाने गए हैं, वहाँ को बिखर गया तो कोई बात नहीं, उसमें आप ये भी ना सोचें चलो भाई बिखर गया तो अशुभ है, ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन अगर घर में ऐसा हो तो आप इकट्ठा करके उसको ले जाएं और बनवाएं। जैसे मान लीजिए मंगलसूत्र बनवाने गए तो शुभ समय रहे, शुभ अवसर रहे, पितर वगैरह जैसे लगा है, खर मास लगा हुआ है, तो उसमें मंगलसूत्र को रिपेयर करना, बनवाना भी नहीं चाहिए। आप एक और कुछ सक्रिय मंगलसूत्र अलग से रखे रहें, पीतल का भी, उसको भी आप धारण कर सकती हैं कुछ दिनों के लिए। उसी तरीके से जो माताएं बहनें जैसे मान लीजिए आर्टिफिशियल है, पीतल का मंगलसूत्र जो पहनती हैं तो वो कभी ऐसे ख़राब हो जाता है, उसका रंग ख़राब हो जाता है, मोतियाँ ख़राब हो जाती हैं, तो वो पूछती हैं कि वो उनका क्या करें। तो मैं उनसे बताती हूँ कि उसको भी आप कहीं अच्छे जगह पेड़ पौधे के नीचे कहीं अच्छे जगह रख दें, या जैसे नदी तालाब में गए हैं तो आप उसको विसर्जन भी कर दें। कचरे वगैरह में इन सब चीज़ों को, सुहाग की चीज़ों को नहीं फेंकना चाहिए। तो इसी तरीके से सोना चांदी है तो आप उसको, सोने चांदी का है तो आप उसको नया बनवा सकती हैं, पर मंगलवार को नहीं। तो मैं आपको बताई हूँ मंगलसूत्र के बारे में पूरी तरह से जानकारी जो हमारी बहनें, माताएं, बेटियां बहुत दिनों से मांग रही थी। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।